Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं आकांक्षा और आज के वीडियो में मैं ईद के लिए एक मेकअप ट्यूटोरियल शेयर कर रही हूं जो बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। सिर्फ 2 मिनट का टाइम लगेगा। मैंने वीडियो शूट किया शायद से इसलिए थोड़ा सा टाइम लग गया, पर आप लोग ट्राई करेंगे तो सिर्फ 2 मिनट लगने वाले हैं। सिर्फ 3 प्रोडक्ट्स का यूज़ किया हुआ है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ईजी है, इसे ट्राई ज़रूर करना। और एडवांस में ईद मुबारक। तो सबसे पहले मैं एलोवेरा जेल अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी प्राइमर यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी जेल यूज़ कर सकते हैं। मुझे 3 प्रोडक्ट मेकअप प्रोडक्ट यूज़ करने हैं, इसलिए मैं इधर जेल अप्लाई कर रही हूँ। तो आप अच्छे से मसाज कर लीजिए जेल से। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, ये मैं ओलिविया का पैनकेक ले रही हूँ। आप कोई भी फाउंडेशन या किसी भी कंपनी का पैनकेक ले सकते हैं, पर जब भी पैनकेक लेते हैं तो स्पंज को अच्छे से गीला करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पानी बिल्कुल भी नहीं रहने दीजिए, इससे कवरेज काफ़ी अच्छी आपको मिल जाएगी। आप ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। किसी भी फाउंडेशन को, BB CC cream को नेक पे और ईयर पे, अंडर आई एरिया पे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ भी आपको पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है वहाँ पर आप इसको डबल अप्लाई कर लीजिए। तो बेस तो कंप्लीट हो गया। तो अब मैं ले रही हूँ कॉलोजल काजल। तो जैसे ही काजल को लगाते हैं, आप जितना थिक करना चाहते हैं उतना थिक कर सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ा सा थिक कर रही हूँ और इसको अब अपने अपर आईलिड पे भी लगा लूँगी। तो अब स्मोकी आईज क्रिएट करते हैं। इसके लिए मैंने काजल को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। आई शेडो पैलेट में अगर ब्लैक कलर हो या फिर कोई भी डार्क शेड हो तो आप उससे फिनिशिंग कर सकते हैं और कीजिएगा, क्योंकि उससे बहुत अच्छा लुक आता है। तो अब मैं ब्रश की हेल्प से इसको स्मच कर रही हूँ।
तो अब स्पंज की हेल्प से इसको फिर से सेट कर लेंगे। अब लोअर आईलिड पे भी ब्रश की हेल्प से इसको स्मच कर लेंगे। आईब्रोज़ फिल करने के लिए भी मैं इसी ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास आईब्रो पेंसिल है तो आप उससे अपनी आईब्रोज़ फिल कर सकते हैं। तो अब लेते हैं लिपस्टिक। मैं नायका का लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। तो अब मैं लगाऊंगी ब्लश। तो चीक्स पे लिपस्टिक लगा लेती हूँ। इसके बाद ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी। जहाँ भी ब्लश ज़्यादा दिख रहा है आप वहाँ स्पंज की हेल्प से कम कर सकते हैं। मेकअप तो हो गया, अब ड्रेस और ज्वेलरी पहन के इस मेकअप लुक को कंप्लीट कर लेते हैं।